Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी डेढ़ मीटर फैब्रिक से आप किस तरीके से एक umbrella frock बना सकते हैं, वो भी बहुत घूम की। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड बेल का आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा। सो, यहाँ पे मैंने जो लिया है फैब्रिक वो जॉर्जेट फैब्रिक है एंड ये वाला ये जो जॉर्जेट है वो मोटा वाला जॉर्जेट है जिसमें लाइनिंग की ज़रूरत नहीं होती है। एंड मेरा जो ये फैब्रिक है उसका अरज़ वो बड़ा है, कम से कम डेढ़ मीटर का इसका अरज़ है। एंड उसके बाद यहाँ पे मैंने इसे डबल फोल्ड करके रख दिया है। सो गाइज़ आपको ध्यान रखना है कि आपको जो है इसे अरज़ में बड़ा लेना है, जब भी आपकी डेढ़ मीटर में ये गुम की फ़्रॉक बनेगी। तो यहाँ पे मैंने जो चौड़ाई ली है वो मैंने साढ़े ग्यारह इंच ली है, नौ टेन इंच की मेरी चेस्ट है तो इसमें मैंने डेढ़ इंच प्लस करके इसकी चौड़ाई ली है। उसके बाद आपको अपनी चोली की लेंथ ले लेनी है। तो यहाँ पे मैंने साढ़े पंद्रह इंच पे मार्किंग कर दिया है। साढ़े पंद्रह इंच पे मार्किंग करने के बाद आपको इस फैब्रिक को अलग निकाल लेना है, अपनी चोली के फैब्रिक को। तो यहाँ पे मैंने इसे अलग निकाल लिया है गाइस। उसके बाद हम अपनी शोल्डर का मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे मैं शोल्डर सेवन इंचेस पे मार्क करूँगी। उसके आर्महोल जो है वो मैं सेवन इंचेस पे मार्क करूँगी। जो तो जितना भी आपका मेजरमेंट हो आप उसके अकॉर्डिंग ही इसमें मार्किंग करें। उसके बाद मैं टेन इंच पे चेस्ट की मार्किंग करूँगी यहाँ पे एंड डेढ़ इंच आपको प्लस करना है, ध्यान रखें। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे नीचे से वेस्ट जो है वो साढ़े आठ इंच पे ली है। एंड उसके बाद डेढ़ डेढ़ इंच का मैंने यहाँ पे मार्जिन लिया है। आर्महोल पे इस तरीके से गोलाई कर दें आप। सो यहाँ से भी मैं आधे इंच का शोल्डर को डाउन करूँगी, इससे हमारी फिटिंग अच्छी आती है। एंड उसके बाद हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे चौड़ाई जो है वो मैं तीन इंच लूँगी। अगर आप छोटा नेक पहनते हैं तो ढाई इंच होगी आपकी चौड़ाई नेक की। उसके बाद मैं फ्रंट नेक की जो लंबाई रखूँगी वो छः इंच की रखूँगी एंड जो बैक नेक की रखूँगी वो चार इंच रखूँगी। तो दोनों पे ही आपको मार्किंग कर लेनी है। बहुत ईजी रहता है इस तरीके से मार्किंग करके कटिंग करना। सो उसके बाद हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है गाइस, ये देख सकते हैं। फ्रंट आर्म होल पे भी आपको इस तरीके से गहराई देनी है। तो यहाँ पे हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। उसके बाद जो भी बैक का मार्किंग है उस पर पहले आप कटिंग कर लें। तो जितना भी बैक का पार्ट का आपका कटिंग है, बैक आर्म होल पे एंड बैक नेक आपको कट कर लेना है। सो गाइज यहाँ पे मैंने अपनी चोली का पार्ट को कट कर लिया है, देख सकते हैं। उसके बाद आपको एक पार्ट अंदर से निकाल देना है एंड अगेन फोल्ड करके रखना है। उसके बाद आपको आर्म होल पे इस तरीके से मार्किंग करे हुए जो पार्ट होगा आपका उस पर आपको कटिंग कर लेना है। तो यहाँ ये हमारा फ्रंट पार्ट कट हो चुका है। उसके बाद जो हमने ये वाला हिस्सा लिया था इसमें से हम अपनी स्लीव्स को निकालेंगे। तो जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है ये देख सकते हैं, इसे मैंने फोर फोल्ड करके रख दिया है कुछ इस तरीके से। इसके हम नीचे का बॉटम जो होगा वो निकालेंगे, umbrella बॉटम। तो यहाँ पे मैंने फोर लेयर में इस तरीके से रख दिया है अपने पार्ट को, फैब्रिक को। एंड उसके बाद आपको इस तरीके से एक ट्रायंगल शेप देनी है ओपन साइड की तरफ से। एंड उसके बाद आपको अपने वेस्ट का फोर्थ पार्ट यहाँ पे लगाना है। फोर्थ पार्ट से भी आपको कम ही लगाना है क्योंकि अब जब हम इसे गोलाई से कट करते हैं तो ये ज़्यादा कट हो जाता है। तो आप एक या हाफ इंच कम ही लगाएं यहाँ पे मार्किंग। तो यहाँ पे मेरा चार इंच का आ रहा था तो साढ़े तीन इंच पे मैंने यहाँ पे मार्किंग किया है।
उसके बाद यहाँ पे हमारी पंद्रह इंच की चोली थी, पंद्रह इंच को हम इस मार्किंग पे रखेंगे एंड उसके बाद इसकी लेंथ ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं थर्टी एट इंच लेंथ ले रही हूँ अपनी फ़्रॉक की। तो आप देख सकते हैं हम घुमाते रहेंगे अपनी इंच टेप को। तो यहाँ पे मैंने पंद्रह इंच रखा है एंड उसके बाद थर्टी एट इंच पे मार्किंग करी है। ऊपर मार्किंग पे आपको पंद्रह इंच ही रखना है क्योंकि हमारी पंद्रह इंच की चोली अटैच होगी यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है, उसके बाद मैं इसे कटिंग कर लूँगी। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो बॉटम है वो कटिंग हो चुका है एंड इसका जो घेर है वो कितना आया है ये देख सकते हैं। ये हमारी टू लेयर है, फ्रंट का घेर है इतना, ये देख सकते हैं कितना घेर आया है। मेरे कैमरे में भी कवर नहीं हो पा रहा है। तो ये डेढ़ मीटर के फैब्रिक से सिर्फ मैंने ये बनाया था। तो ध्यान रखिए आप जब भी फैब्रिक लें तो अरस बड़ा होना चाहिए एंड डेढ़ मीटर आप ले लें एंड इस तरीके से आपका बन सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर का जो पार्ट है हमारा बड़ा ही कट हुआ है थोड़ा सा। तो ध्यान रखिए जब आप ऊपर वाला पार्ट कट करें तो थोड़ा सा कम ही कट करें। उसके बाद हम अपनी स्लीव्स कट करेंगे तो स्लीव्स में हमारी जोड़ आएगा। तो जोड़ के लिए हम यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारा umbrella कट से बचा था वो हम इसमें अटैच करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने लगा के रख दिया है फोर लेयर को एंड हम इसमें कली डाल देंगे। तो जो हमारा चोली के नीचे से पार्ट बचा था उस पार्ट को हमने फोर फोल्ड करके रखा है एंड उसके बाद इसमें जो जॉइंट डालेंगे हम कुछ इस तरीके से। सो अच्छे से आपको सेट कर लेना है। उसके बाद हम सेवन इंचेस पे मार्क करेंगे अमोल का एंड थ्री इंच की गहराई लेंगे। थ्री इंच की गहराई लेने के बाद आपको अपनी स्लीव्स की शेप दे देनी है कुछ इस तरीके से एंड उसके बाद डेढ़ इंच का आपको मार्जिन लेना है एंड इस तरीके से आपको कर देना है, अपनी स्लीव्स का शेप दे देनी है एंड इसे कट कर लेना है। सो गाइज नीचे से हमारी जो मोरी है वो बिल्कुल आ, सही है मार्किंग में, मार्जिन समीत है। तो हमने सिर्फ ऊपर ही ऊपर इसमें कली अटैच करी है। अगर आपकी स्लीव्स कम पड़ रही है तो आप लंबा भी फैब्रिक डाल सकते हैं इसमें, क्योंकि फैब्रिक umbrella जब हम कट करते हैं तो नीचे से काफ़ी फैब्रिक बच जाता है हमारा। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी स्लीव्स जो है वो कट हो चुकी है। ये सिर्फ हमारी जॉइंट आएगा एंड पता भी नहीं चलेगा हमारी जब ये जॉइंट आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो कली है वो कुछ इस तरीके से रख के स्टिच होंगी। आपको इसके ऊपर रखना है एंड स्टिच कर देना है। एंड ध्यान रखें आपको तिरछी साइड पे ही आपको स्टिच करना है अपनी स्लीव्स पे, नीचे की मोरी को भी आपको स्टिच कर लेना है। उसके बाद हम और एक पट्टी लेंगे एंड अपना नेक को बनाएंगे। तो और एक पट्टी को आपको इस तरीके से डबल फोल्ड करना है एंड इस तरीके से पूरे ही नेक पे बनाते चले जाना है। तो मैंने काफ़ी बार आपको बनाना बता रखा है नेक को, तो इसलिए ज़्यादा डिटेल से नहीं बता रही हूँ मैं गाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट एंड बैक नेक को मैंने इजीली बना लिया है एंड उसके बाद हम एक दूसरे के ऊपर रखेंगे एंड शोल्डर को ज्वाइन कर लेंगे। तो शोल्डर हमारे ज्वाइन हो चुके हैं। शोल्डर ज्वाइन करने के बाद आपको स्लीव्स भी अटैच कर लेनी है। सो गाइज यहाँ पे जो है मैंने ज्वाइंट को अटैच कर लिया था अपनी स्लीव्स में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है हमारा जो जॉइंट है वो। तो इस तरीके से आपको स्लीव्स को अटैच करना है इसके ऊपर रखकर। तो बहुत ही ईजी है ये umbrella frock बनाना। सीरियसली गाइस बहुत ही ईजी है। अगर आप बनाएंगे तो ज़रूर मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपनी स्लीव्स को अटैच कर लिया है। उसके बाद आपको इसमें इस तरीके से साइड की फिटिंग दे देनी है, जितनी भी आपकी फिटिंग हो वो दे दें। एंड जितना भी आपका कलियों में, आस्तीन की कलियों में एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे भी कट कर लें फिटिंग के बाद। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी चोली जो है वो रेडी हो चुकी है। एंड उसके बाद हम अपना नीचे का बॉटम लेंगे, एक के ऊपर एक रखेंगे हम इस तरीके से कुछ। एंड जो साइड की जो हमारी फिटिंग जो साइड सिलाई होगी इसे हम ज्वाइन कर लेंगे, एक सर्कल आपका ऐड हो जाएगा ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दोनों को स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद ये देख सकते हैं घेर हमारा कितना ही ज़्यादा आ रहा है गाइस। उसके बाद आपको इसे रॉन्ग साइड पे टर्न करना है अपनी चोली को इसमें अटैच करने के लिए। तो उसके सबसे पहले मैं इसे रॉन्ग साइड पे टर्न करूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सर्कल की तरह हो जाएगा आपका। जब आप इसके जॉइंट को जॉइन कर लेंगे तो हम अपनी जो हमारी चोली होगी वो राइट साइड पे टर्न कर हो रहेगी। एंड उसके बाद इसके अंदर डालेंगे हम अपनी चोली को एंड सिलाई से सिलाई अटैच करेंगे एंड इसको स्टिच कर लेंगे। अगर आपका ये जो नीचे वाला हिस्सा है वो छोटा या बड़ा हो रहा है तो आप उसको एडजस्ट कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलाई से सिलाई अटैच करेंगे एंड इसे स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस हमने बॉटम को भी अटैच कर लिया है अपनी चोली से। इसका लुक कुछ इस तरीके से आ रहा है, ये देख सकते हैं। एंड घेर आपको देख ही सकते हैं कितना ब्यूटीफुल आ रहा है। डेढ़ मीटर के फैब्रिक से सिर्फ मैंने ये घेर ला के दिखाया है आपको। आई होप आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस, नीचे से भी आपको इसे डबल फोल्ड कर लेना है इसकी किनारी को, या फिर आप पीको करवा लें और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा आपका ये फ्रॉक। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे से मैं इसे डबल फोल्ड कर लूँगी एंड ये हमारी जो फ्रॉक है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। सो गाइज आई होप आपको समझ में आया होगा मेरा ये डिज़ाइन। समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। ये है मेरा इस फ्रॉक का फाइनल लुक। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, bye bye, see next video, अल्लाह हाफिज़।